Hello everyone, welcome to the channel Current Affairs by Ravi. और आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जनवरी से लेकर अगस्त 2024 के बीच के आपके जितने भी इंपॉर्टेंट डेज़ हैं उनकी थीम है, उन सभी को हम डिस्कस करेंगे आज के इस वीडियो में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट ये लेक्चर होगा आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इसको एंड तक ज़रूर देखना है। और जितने भी आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं इस टॉपिक से उन सभी को हम कवर करेंगे आज के इस वीडियो में। तो शुरू कर लेते हैं वीडियो को और डिस्कस करते हैं हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस 2024 ये कब मनाया गया है? तो देखिए, बात करें राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस यानी कि नेशनल स्पेस डे की, तो ये सेलिब्रेट हुआ है कब? ये हुआ है 23 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन डी। तो 23 अगस्त को हम क्या मनाते हैं? हम मनाते हैं नेशनल स्पेस डे और इसकी घोषणा ये हुई थी साल 2023 में, क्योंकि साल 2023 में 23 अगस्त को जो चंद्रमा है उसी के दक्षिणी ध्रुव पर जो हमारा विक्रम लैंडर है चंद्रयान थर्ड का, उसने सफलतापूर्वक वहाँ पर लैंडिंग करी थी। और ऐसा करने वाला यानी कि चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर पहुँचने वाला इंडिया ये दुनिया का पहला देश बना था। तो उसी चीज़ को चिन्हित करने के लिए 2023 में ये डिसाइड हुआ कि हम हर साल क्या सेलिब्रेट करेंगे, हम सेलिब्रेट करेंगे नेशनल स्पेस डे को। तो इसीलिए तब से अब हम आगे हर साल 23 अगस्त को सेलिब्रेट करेंगे नेशनल स्पेस डे। और 2024 में पहली बार था तो इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। तो ध्यान रहेगा नेशनल स्पेस डे कब बनता है, ये बनता है 23 अगस्त को। और इसका जो इस बार का विषय या फिर थीम अगर हम कहें तो वो क्या थी? तो वो थी चंद्रमा को छूते हुए जीवन को छूना, भारत की अंतरिक्ष गाथा, यानी कि touching lives while touching the moon, India's space saga. और क्यों मनाते हैं? क्योंकि 23 अगस्त को क्या हुआ था, विक्रम लैंडर ये लैंड हुआ था चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पर, तो उसी चीज़ को चिन्हित करने के लिए 23 अगस्त को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में घोषित किया गया था। ठीक है, तो इतना आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, दसवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस ये कब मना है? तो बात करें दसवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस की यानी कि नेशनल हैंडलूम डे, तो ये सेलिब्रेट हुआ है कब? तो ये हुआ है 7 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि 7 अगस्त को हम मनाते हैं क्या, नेशनल हैंडलूम डे। और ये इस बार कौन सा था? ये इसका 10वां संस्करण था, या फिर आप कह सकते हैं 10वीं बार ये मना है। तो ध्यान रखिएगा 7 अगस्त सेलिब्रेटेड एज राष्ट्रीय हथकरघा दिवस, और साथ ही अगस्त को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं? हम सेलिब्रेट करते हैं जैवलिन थ्रो डे। ठीक है, क्योंकि उसी दिन जो भाला फेंक खिलाड़ी है ना नीरज चोपड़ा, उन्होंने क्या किया था, गोल्ड मेडल जीता था पेरिस सॉरी इसमें टोक्यो ओलंपिक्स 2020 वाले में। तो उसी चीज़ को चिन्हित करने के लिए सेलिब्रेट करते हैं राष्ट्रीय भाला दिवस, भाला फेंक दिवस। तो ये भी ध्यान रखेंगे। ठीक है, इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम हो जाएगी हैंडलूम डे की सस्टेनेबल हैंडलूम, हरित और समृद्ध भविष्य की ओर। ठीक है, यानी कि sustainable handloom towards a green and prosperous future. तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा, तो ये इसकी थीम भी इंपॉर्टेंट बन जाती है।
अगला क्वेश्चन अभी मैंने डिस्कस किया राष्ट्रीय भाला फेंक दिवस 2024, तो ये मना है 7 अगस्त को, ठीक है, ध्यान रखिएगा ऑप्शन नंबर बी। क्यों मना है? क्योंकि 7 अगस्त 2021 को जो टोक्यो ओलंपिक्स होने थे 2020 में, कोरोना की वजह से वो 2020 में नहीं हो पाए। उसके बाद में 2021 में जब ये हुए थे तो उस टाइम पे क्या ध्यान रखेंगे कि नीरज चोपड़ा ने भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक यहाँ पर जीता था। तो इसी चीज़ की उसी चीज़ की उपलब्धि में हर साल 7 अगस्त को राष्ट्रीय जैवलिन थ्रो दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा यहाँ पर की गई थी। फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा विश्व हाथी दिवस 2024 ये कब मना है? तो देखिए बात करें विश्व हाथी दिवस की, तो विश्व हाथी दिवस ये कब मना है, ध्यान रखेंगे ये मना है 12 अगस्त को। दैट इज ऑप्शन जो सी है वो इसमें याद रखना है कि विश्व हाथी दिवस कब मना है, 12 अगस्त को, दैट इज ऑप्शन सी. इसकी थीम क्या रहेगी? तो इसकी थीम है personifying prehistoric beauty, theological relevance and environmental importance. तो ये इसकी थीम है, यानी कि प्राकृतिक सौंदर्य, धार्मिक प्रासंगिकता और पर्यावरणीय महत्व को मूर्त दे, मूर्त रूप देना। तो इसकी थीम है जो इम्पोर्टेंट है, तो आपको ध्यान रखनी है। फिर आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस 2024। तो बात करें अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस की, तो ये बनता है 12 अगस्त को। वहीं बात करें राष्ट्रीय युवा दिवस की, तो राष्ट्रीय युवा दिवस की बात करें तो ये ये जो स्वामी विवेकानंद जी हैं उनके जन्म दिवस पर हम सेलिब्रेट करते हैं 12 जनवरी को, क्या, राष्ट्रीय युवा दिवस। तो दोनों को कंफ्यूज नहीं करना, ये है आपका इंटरनेशनल यानी कि अंतर्राष्ट्रीय वाला और ये है आपका कौन सा, राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है, तो आपको ध्यान रखना है। बात करें अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस के थीम की, तो इसकी थीम हो जाएगी from click to progress youth digital pathway for sustainable development, यानी कि क्लिक से प्रगति तक सतत विकास के लिए युवा डिजिटल मार्ग, ठीक है, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन है विश्व मच्छर दिवस 2024 ये कब मना है? बात करें विश्व मच्छर दिवस की, तो ये सेलिब्रेट हुआ है बारह सॉरी बीस अगस्त को। दैट इज ऑप्शन जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि 20 अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या, विश्व मच्छर दिवस यानी कि वर्ल्ड मॉस्किटो डे। तो देखिए मॉस्किटो से काफ़ी ज़्यादा बीमारी लाइक आपने सुना होगा मलेरिया, डेंगू, चिकनगुनिया, ये सभी होते हैं आ, किसकी वजह से, जो आपके ये होते हैं आ, मच्छरों की वजह से। तो उसी चीज़ की बीमारी, उनके बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। तो ध्यान रखिएगा 20 अगस्त को हम क्या सेलिब्रेट करते हैं, विश्व मच्छर दिवस। और बात करें इसकी थीम की, तो इसकी थीम हो जाएगी अधिक न्याय संगत दुनिया के लिए मलेरिया के खिलाफ लड़ाई को तेज करना, यानी कि accelerating the fight against malaria for a more equitable world. तो ये भी आप इसमें ध्यान रखिएगा।
फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस ये हम कब मनाते हैं? तो अगर हम बात करें नेशनल माउंटेनियरिंग डे की, तो ये सेलिब्रेट होता है एक अगस्त को, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखिएगा कि एक अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या, राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस, ठीक है। और ये दिन क्यों मनता है? तो बेसिकली लोगों को इस एडवेंचरस यानी कि माउंटेन क्लाइंबिंग के बारे में मोटिवेट करने के लिए इस दिन को यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। इसकी शुरुआत ये कहाँ से हुई थी? तो ये हुई थी यूएसए से। फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, वर्ल्ड वाइड वेब दिवस 2024 ये कब मनाया गया है? तो देखिए बात करें वर्ल्ड वाइड वेब दिवस 2024 की, तो ये सेलिब्रेट हुआ है एक अगस्त को, यानी कि ऑप्शन नंबर सी। देखिए एक अगस्त को हमने डिस्कस किया राष्ट्रीय पर्वतारोहण दिवस और एक ही अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या, वर्ल्ड वाइड वेब दिवस। वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि जिसको हम शॉर्ट में डब्ल्यू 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 कहते हैं, वही उसी दिन को हम कब सेलिब्रेट करते हैं, एक अगस्त को। तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा, ठीक है। और इसके अगर हम कई बार ये भी पूछ लेते हैं कि वर्ल्ड वाइड वेब के जो फादर हैं या फिर किसने इसकी डिस्कवरी करी थी, किसने इसकी शुरुआत करी थी, तो वो थे टिम बर्नर्स ली। तो ये भी आपको उसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है कि भारतीय अंगदान दिवस 2024 ये कब मनाया गया है? तो देखिए बात करें भारतीय अंगदान दिवस 2024 की, तो ये सेलिब्रेट हुआ है तीन अगस्त को। दैट इज़ ऑप्शन जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि तीन अगस्त को सेलिब्रेट हुआ है क्या, भारतीय अंगदान दिवस। अब यह है भारतीय अंगदान दिवस जो कि सेलिब्रेट हुआ है तीन अगस्त को। वहीं बात करें विश्व अंगदान दिवस की, तो ये बनता है तेरह अगस्त को। याद कैसे रखेंगे कि देखिए पूरा विश्व बहुत बड़ा है, उसमें भारत एक हिस्सा है जो कि छोटा हिस्सा आप कह सकते हैं। तो छोटे से आप ध्यान रखेंगे तीन अगस्त को, और विश्व यानी कि संसार बहुत बड़ा है तो इसलिए बड़ा नंबर क्या है, तेरह। तो इस तरीके से आप ध्यान रखेंगे तेरह अगस्त को है विश्व अंगदान दिवस और तीन अगस्त को है भारतीय अंगदान दिवस, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको याद रखिएगा। और कौन सा संस्करण था, तो उसका इस बार फोर्टीन्थवा संस्करण था, फोर्टीन्थवा, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे, ठीक है। और यहाँ पर मेंशन है विश्व अंगदान दिवस कब मनता है, तेरह अगस्त को। फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा, हिरोशिमा दिवस कब मनाया जाता है? तो बात करें हिरोशिमा दिवस की, तो ये मनता है छः अगस्त को। देखिए आपको याद होगा वर्ल्ड वॉर जो टू है, आपने पढ़ा होगा वर्ल्ड वॉर टू के बारे में, तो उसी में ही अमेरिका ने जापान के दो शहर जो कि थे हिरोशिमा और नागासाकी, ठीक है, इन दोनों पे क्या किया था, यहाँ पे परमाणु बम से हमला किया, जिसके बाद से काफ़ी डिजास्टर ये हमला था। हिरोशिमा पर हमला हुआ था छः अगस्त को और नागासाकी पर हुआ था तीन दिन बाद यानी कि नौ अगस्त को। तो इसीलिए शांति का मैसेज देने के लिए हर साल छः अगस्त को सेलिब्रेट करते हैं क्या, हिरोशिमा दिवस को। तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। इसके अलावा आपको ये भी ध्यान रखना है कि इस बार जो जापानी शहर है कौन सा, हिरोशिमा, इसकी सेवेंटी नाइन्थवीं वर्षगांठ है। और अगर आपसे कोई पूछे परमाणु बम से हमला करने वाला पहला शहर या हमला होने वाला पहला शहर कौन सा था, वो हो जाएगा आपका कौन सा, जापान का शहर हिरोशिमा। हमला करने वाला तो कौन था, वो तो यूएस से था, बट किस पर हुआ था, तो वो हुआ था यहाँ पर जापान के हिरोशिमा शहर पे। अब आपके लिए होमवर्क क्वेश्चन मैं ये देना चाहूँगी, अब हिरोशिमा पर हुआ था कब, नौ को, ठीक है, नागासाकी पर हुआ है ये नौ अगस्त को। अब आप मुझे बताओगे कि जो इसमें परमाणु बम का इस्तेमाल किया गया उनको कुछ नाम दिए गए थे, तो वो नाम क्या थे, तो उनका मेंशन आपने मुझे कमेंट करके बताना है, ठीक है। अगला है भारत छोड़ो आंदोलन दिवस, ये मनता है आठ अगस्त को, दैट इज ऑप्शन जो बी है वापस में ध्यान रखेंगे कि भारत छोड़ो आंदोलन दिवस ये मनता है आठ अगस्त को, यानी कि ऑप्शन नंबर जो बी है वो आपस में ध्यान रखेंगे। और इस दिन क्या हुआ था, उन्नीस सौ बयालीस में महात्मा गांधी जी के द्वारा चलाए गए छोड़ो आंदोलन की नींव यहाँ पर रखी गई थी, तो उसी चीज़ को चिन्हित करने के लिए आठ अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं भारत छोड़ो आंदोलन दिवस को। फिर विश्व आदिवासी दिवस 2024, तो विश्व आदिवासी दिवस की बात करें ये मनता है 9 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो आपको उसमें ध्यान रखना है कि 9 अगस्त को क्या सेलिब्रेट करते हैं, ये सेलिब्रेट करते हैं विश्व आदिवासी दिवस यानी कि वर्ल्ड ट्राइबल डे। और इसकी थीम की बात करें तो इसकी थीम हो जाएगी स्वैच्छिक अलगाव और प्रारंभिक संपर्क में आदिवासी लोगों के अधिकारों को रक्षा करना, यानी कि protecting the rights of original people in voluntary isolation and initial contacts, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है नागासाकी दिवस, ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हिरोशिमा, तो उसी से याद रखना है क्या, नौ अगस्त को, ठीक है। तो नौ अगस्त को से, किस क्या सेलिब्रेट करते हैं, नागासाकी दिवस, किस चीज़ को सेलिब्रेट करने के लिए, किस चीज़ को याद करने के लिए, नॉट सेलिब्रेट हम क्योंकि बहुत डिजास्टर सिचुएशन थी तो सेलिब्रेट तो हम नहीं कह सकते हैं। किस चीज़ को याद करने के लिए, तो नागासाकी पर जो हमला हुआ था उसी को याद करने के लिए हम सेलिब्रेट करते हैं नौ अगस्त को क्या, नागासाकी दिवस, ठीक है। और जो यहाँ पर बम इस्तेमाल हुआ था वहाँ पे मेंशन है फैट मैन था। अब आप बताओगे कि जो हिरोशिमा पर बम था वो कौन सा था, तो इसका आपने मुझे कमेंट करके बताना है। अगला क्वेश्चन आपका होगा राष्ट्रीय पुस्तक प्रेमी दिवस 2024। तो बात करें राष्ट्रीय पुस्तक प्रेमी दिवस 2024 की, तो ये मना है 9 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि 9 अगस्त को सेलिब्रेट हुआ है क्या, राष्ट्रीय पुस्तक प्रेमी दिवस, तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा विश्व शेर दिवस 2024 यानी कि वर्ल्ड लॉयन डे, तो ये सेलिब्रेट होता है 10 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। इसकी जो थीम है वो है protecting the king of the jungle, तो ये थीम भी आपको इस पर ध्यान रखनी है।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है विश्व जैन जैव ईंधन दिवस 2024। तो विश्व जैव ईंधन दिवस 2024 की बात करें तो ये भी मना है 10 अगस्त को, यानी कि ऑप्शन नंबर ए। और 10 अगस्त को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या? विश्व शेर दिवस। तो दोनों ही डे इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है, विश्व जैव ईंधन दिवस साथ ही में विश्व शेर दिवस, ठीक है, तो दोनों ही ध्यान रखने हैं। इसकी थीम की बात करें तो इसकी थीम हो जाएगी टिकाऊ जैव ईंधन, हरित भविष्य को बढ़ावा देना, यानी कि sustainable biofuel fuelling a greener future. तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस 2024, यानी कि पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे 2024। तो ये सेलिब्रेट करते हैं फोर्टीन ऑफ अगस्त को। किस चीज़ को याद करने के लिए? तो जो वो भीषण हादसा, या फिर आप कह सकते हैं उसी भीषण याद को याद करने के लिए जिस दिन जो इतिहास के पन्नों में दर्ज है, जब 14 अगस्त 1947 को क्या हुआ था, भारत और पाकिस्तान अलग-अलग हुए थे। तो उस टाइम क्या होता, काफ़ी लोगों ने अपनी जान दी उस बंटवारे में। उन्हीं सब लोगों को याद करने के लिए हम सेलिब्रेट करते हैं क्या, विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस को, जो कि मनता है कब, फोर्टीन ऑफ अगस्त को। फोर्टीन ऑफ अगस्त को पाकिस्तान अपना इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेट करता है और हम लोग यानी कि भारतवासी हम सेलिब्रेट करते हैं कब, हम करते हैं अपना इंडिपेंडेंस डे 15 अगस्त को, ठीक है। और इस बार की थीम क्या थी, इस बार की थीम थी विकसित भारत, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका, भारत का स्वतंत्र दिवस कब मनता है? ये मनता है 15 अगस्त को, जैसे कि अभी मैंने डिस्कस किया आपके साथ में। और क्या थीम है इस बार के दिवस की, तो इस बार की स्वतंत्रता दिवस की थीम है विकसित भारत एट 2047, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर विश्व फोटोग्राफी दिवस, तो फोटोग्राफी दिवस की बात करें, ये मनता है 19 अगस्त को, दैट इज़ ऑप्शन ए। और इसकी थीम काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाती है, जो कि क्या है, इसकी थीम है a entire day, an entire day या फिर एक संपूर्ण दिवस, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन है विश्व मानवतावादी दिवस 2024 कब मना है? तो बात करें world humanitarian day, humanitarian day, तो ये मनता है कब, तो ये मनता है आपका 19 अगस्त को, that is option number A. तो विश्व मानवता मानवतावादी दिवस कब मनता है? 19 अगस्त को, तो ये आपको इसमें ध्यान रखना है। क्यों मनता है? क्योंकि 2003 में 19 अगस्त को इराक के बगदाद में क्या हुआ था, एक होटल था जिसका नाम था कैनॉल होटल, उसी पर बम हमले हुए जिसमें 22 मानवीय सहायता कर्मी ये मारे गए। और उस टाइम के जो इराक के महासचिव थे उन्होंने यूएन के विशेष प्रतिनिधि सर्जियो विरोडी मेलो भी शामिल थे। तो उसी में क्या हुआ था कि ये चीज़ उनकी डेथ हुई थी, तो उसके बाद में इन सबको सेलिब्रेट करने के लिए यूएन ने ये फैसला किया 5 साल के बाद में कि 19 अगस्त को, यानी कि 2003 के 5 साल के बाद में ये फैसला लिया कि 19 अगस्त को सेलिब्रेट किया जाएगा क्या, विश्व मानवतावादी दिवस। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है क्या कि मानवतावादी दिवस कब मनता है, 19 अगस्त को।
फिर आपका अगला क्वेश्चन है, सद्भावना दिवस कब मनाया जाता है? तो देखिए बात करें सद्भावना दिवस की तो ये मना है 20 अगस्त को, दैट इज़ ऑप्शन नंबर जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो राजीव गांधी जी की जयंती पर ही हम सेलिब्रेट करते हैं क्या, सद्भावना दिवस 20 अगस्त को, तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। और इस बार उनकी ये अस्सीवीं जयंती थी। फिर आपका अगला क्वेश्चन है, विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस 2024। तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस की बात करें, ये मना है 21 अगस्त को, दैट इज़ ऑप्शन जो डी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो विश्व वरिष्ठ नागरिक दिवस हर साल 21 अगस्त को मनाया जाता है। और ये भी आप ध्यान रखेंगे कि लोग उनमें जो वैश्विक स्तर पर जो भी समस्या आती है उनके बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए इस दिन को सेलिब्रेट किया जाता है। फिर महिला समानता दिवस 2024 ये कब मनाया गया है? तो बात करें महिला समानता दिवस 2024 की, तो ये मना है 26 अगस्त को, दैट इज़ ऑप्शन जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि महिला समानता दिवस 2024 ये मना है 26 अगस्त को, ठीक है। और हर साल 26 अगस्त को विमेन इक्वालिटी डे यानी कि महिला समानता दिवस मनाया जाता है। और ये दिन सिर्फ एक दिन का नहीं बल्कि बहुत लंबी लड़ाई के बारे में यहाँ पे याद दिलाता है, जिसमें कि यहाँ पर पुरुष और महिला दोनों के समान अधिकारों के बारे में यहाँ पर चर्चा की जाती है, ठीक है। तो ध्यान रखें कब मनता है, ये मनता है 26 अगस्त को। फिर अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, राष्ट्रीय खेल दिवस 2024। तो राष्ट्रीय खेल दिवस यानी कि नेशनल स्पोर्ट्स डे ये हम मनाते हैं मेजर ध्यानचंद जी की याद में, तो उसी को हम सेलिब्रेट करते हैं कब, 29 अगस्त को, दैट इज़ ऑप्शन ए. तो बेसिकली भारत में हर साल 29 अगस्त को राष्ट्रीय खेल दिवस हम सेलिब्रेट करते हैं, किनकी याद में, हॉकी के जादूगर जो है मेजर ध्यानचंद की जयंती जी के उपलक्ष्य में, तो ये हम इस यहाँ पर सेलिब्रेट करते हैं। इस बार की थीम है शांतिपूर्ण और समावेशी समाजों को बढ़ावा देने के लिए खेल, यानी कि sports to promote peaceful and inclusive society, ठीक है। और ये भी ध्यान रखेंगे कि जो राजीव गांधी खेल रत्न अवार्ड है, जो कि हाईएस्ट ऑनर है स्पोर्ट्स के फील्ड में, तो उसी का नाम बदलकर क्या रखा गया है, वो रखा गया है मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड, ठीक है। तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस ये कब मना है? तो बात करें इंटरनेशनल ओलंपिक डे की, तो ये सेलिब्रेट हुआ है 23 जून को, दैट इज़ ऑप्शन सी. तो 23 जून को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक दिवस। और इसकी थीम क्या है, तो इसकी थीम है चलो आगे बढ़े और जश्न मनाएं, यानी कि लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट। तो ये है इसकी थीम। उद्देश्य क्या रहता है, तो ओलंपिक खेलों के प्रति उत्साह को पुनर्जीवित करना और उनके द्वारा दिए गए संदेशों को जीवन में अपनाने के बारे में जागरूकता को बढ़ाना। तो यही उद्देश्य क्या हो जाता है ओलंपिक दिवस का, ठीक है। थीम क्या है, लेट्स मूव एंड सेलिब्रेट, ये इसकी थीम है।
अगला क्वेश्चन है आपका अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस 2024, तो ये मना है 29 जुलाई को, दैट इज ऑप्शन डी, आप इसमें ध्यान रखेंगे। और इसकी थीम क्या है इस बार की? तो इसकी थीम है कार्यवाही के लिए आह्वान, यानी कि कॉल फॉर एक्शन। तो ये थीम है किसकी? अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस की, जो मनता है 29 जुलाई को। फिर विश्व पर्यावरण दिवस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम सेलिब्रेट करते हैं 5 जून को, दैट इज़ ऑप्शन डी। और ये इस बार इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि 2024 में देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस बार इस दिवस के उपलक्ष्य में एक पहल की शुरुआत की जिसका नाम है एक पेड़ माँ के नाम, ठीक है, और सबसे ज़्यादा माँ के नाम, ठीक है, और सबसे ज़्यादा जो पेड़ यहाँ पर लगाए हैं इसी पहल के तहत वो किसने लगाए हैं? मध्य प्रदेश ने यहाँ पर लगाए हैं, तो ये भी ध्यान रखेंगे। तो इसीलिए यहाँ पे 5 जून को सेलिब्रेट किया है विश्व पर्यावरण दिवस, और इसी पर ही नरेंद्र मोदी ने इस बार शुरू किया किस इनिशिएटिव को, एक पेड़ माँ के नाम इनिशिएटिव को, ठीक है, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। थीम है इसकी land restoration, desertification and drought resilience, resilience, या आप इसकी थीम कहें या फिर आप इसका हेडलाइन कहें, ये क्या थी? ये यही थी, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपका विश्व हेपेटाइटिस दिवस 2024। तो बात करें विश्व हेपेटाइटिस दिवस की, तो ये मना है 28 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन सी आप इसमें ध्यान रखेंगे। थीम की बात अगर हम करें तो वो होगी अब कार्यवाही का समय है, यानी कि इट्स टाइम फॉर एक्शन। अगला क्वेश्चन है नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2024, तो ये मना है 18 जुलाई को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान रखिएगा नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मना है? 18 जुलाई को। इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है गरीबी और असमानता से लड़ना अभी भी हमारे हाथ में है, यानी कि it's still in our hand to combat poverty and inequality, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2024। तो राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2024 की बात करें, ये मना है 29 जून को, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि 29 जून को सेलिब्रेट हुआ है क्या? राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस 2024। इसकी थीम है निर्णय लेने के लिए डेटा का उपयोग, यानी कि use of data for decision making. अगला क्वेश्चन है राष्ट्रीय झंडा दिवस 2024। तो राष्ट्रीय झंडा दिवस 2024 की बात करें, ये मनता है 22 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन जो डी है वो आपस में ध्यान रखेंगे कि 22 जुलाई को सेलिब्रेट हुआ है क्या? राष्ट्रीय झंडा दिवस। फिर आपका अगला क्वेश्चन है केंद्र सरकार ने किस तिथि को संविधान हत्या दिवस मनाने के रूप में घोषणा की है? तो वो की है 25 जून को, क्योंकि उनका मानना है 25 जून 1975 में क्या हुआ था, संविधान की हत्या की गई थी, क्योंकि उस दिन उस समय इमरजेंसी का काफ़ी चर्चा में थी, क्योंकि लगाई गई थी, काफ़ी वो गलत भी थी, ये माना जाता है लोगों का। तो उसी चीज़ को यहाँ पे बताने के लिए, चिन्हित करने के लिए केंद्र सरकार ने फैसला लिया कि वो लोग 25 जून को सेलिब्रेट करेंगे क्या, संविधान हत्या दिवस के रूप में।
फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा यहाँ पर कि विश्व जनसंख्या दिवस यानी कि वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ये मनता है 11 जुलाई को, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और इसकी थीम है किसी को पीछे ना छोड़ना, सभी को गिनना, यानी कि to leave no one behind, count everyone. तो ये इसकी थीम है, आपको ध्यान रखनी है। फिर आपका अगला क्वेश्चन है वस्तु एवं सेवा कर दिवस 2024 यानी कि गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स 2024 ये कब मना है? तो ध्यान रखना ये मना है 1 जुलाई को, यानी कि ऑप्शन नंबर जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। 1 जुलाई को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या? विश्व सॉरी वस्तु एवं सेवा कर दिवस 2024 यानी कि जीएसटी डे, या सिंपल कहें गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स के बारे में जागरूकता को बढ़ाने के लिए, उस चीज़ को बनाने के लिए सेलिब्रेट करते हैं क्या 1 जुलाई को विश्व वस्तु एवं सेवा कर दिवस। फिर है राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस यानी कि नेशनल डॉक्टर्स डे, ये मनता है 1 जुलाई को और इसकी थीम है हीलिंग हैंड्स केयरिंग हैंड्स। तो ये थीम भी आपको उसमें ध्यान रखनी है। फिर है कारगिल विजय दिवस 2024, तो ये मनता है 26 जुलाई को, दैट इज ऑप्शन जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि 26 जुलाई को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या? कारगिल दिवस को, ठीक है। और 2024 में इसकी ट्वेंटी फिफ्थ एनिवर्सरी थी, तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है विश्व को युवा कौशल दिवस 2024, तो वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे 2024 की बात करें, ये बनता है 15 जुलाई को, दैट इज ऑप्शन डी आप इसमें ध्यान रखेंगे। थीम की बात करें तो इसकी थीम हो जाएगी शांति और विकास के लिए युवा कौशल यानी कि youth skills for peace and development, ठीक है। तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर स्वामी विवेकानंद जी की जयंती के अवसर पर राष्ट्रीय युवा दिवस 2024 ये कब मना है? तो ये मना है 12 जनवरी को। जैसे हमने डिस्कस किया अंतर्राष्ट्रीय युवा दिवस वो मनता है 12 अगस्त को, लेकिन बात करें किस चीज़ की, राष्ट्रीय युवा दिवस की, तो वो बनता है 12 जनवरी को, ठीक है। इसकी थीम क्या हो जाएगी? तो इसकी थीम हो जाएगी सब कुछ आपके दिमाग में है, यानी कि it's all in our in the mind. फिर है विश्व रक्त रक्तदाता दिवस यानी कि वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, ये मनता है 14 जून को, यानी कि ऑप्शन जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। इसकी जो थीम है वो हो जाएगी दान का जश्न मनाने के 20 साल धन्यवाद रक्तदाता, यानी कि 20 years of celebrating givings thanks you blood donor. तो ये थीम भी आपको उसमें ध्यान रखनी है। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर हो जाएगा पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये मना है 11 जून को। तो पहला इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, तो ध्यान रखना है कि पहला अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस ये मना है कब? ये मना है 11 जून को। फिर आपका अगला क्वेश्चन है दुनिया भर में हिंदी का प्रचार प्रसार करने के लिए विश्व हिंदी दिवस 2024 कब मनता है? ये मनता है 10 जनवरी को, दैट इज ऑप्शन जो ए है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। तो हिंदी दिवस की थीम की बात करें तो वो हो जाएगी क्या? वो हो जाएगी हिंदी पारंपरिक ज्ञान से कृत्रिम बुद्धिमत्ता तक, यानी कि from Hindi traditional knowledge to artificial intelligence. तो ये आप इसमें ध्यान रखिएगा।
फिर राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2024 ये कब मना है? तो बात करें राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2024 की, तो ये मना है आपका 24 अप्रैल, दैट इज़ ऑप्शन जो सी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे कि राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2024 ये मना है कब? ये मना है 24 अप्रैल को, दैट इज़ ऑप्शन सी. तो हर साल राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाया जाता है और इसी दिन उन्नीस सौ बानवे का तिहत्तरवां संविधान संशोधन यहाँ पर लागू किया गया था और उसी सम्मान में ये दिन हर साल भारत में मनाया जाता है। ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है विश्व मलेरिया दिवस 2024, ये मनता है 25 अप्रैल, दैट इज़ ऑप्शन बी. तो 25 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं क्या? विश्व मलेरिया दिवस 2024 को। इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है अधिक न्यायसंगत दुनिया के लिए मलेरिया के खिलाफ लड़ाई को तेज करना। ठीक है, तो ये आपस में ध्यान रखेंगे। फिर है विश्व विरासत दिवस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, वर्ल्ड हेरिटेज डे, तो ये मनता है 18 अप्रैल, दैट इज़ ऑप्शन सी. तो 18 अप्रैल को हम सेलिब्रेट करते हैं क्या? वर्ल्ड हेरिटेज डे 2024। इसकी थीम की अगर हम बात करें तो वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कि क्या है, विविधता की खोज करें और अनुभव करें, यानी कि डिस्कवर एंड एक्सपीरियंस डाइवर्सिटी। ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस 2024, तो ये मना है 15 मार्च को, यानी कि ऑप्शन बी। और इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है उपभोक्ताओं के लिए निष्पक्ष और जिम्मेदार एआई, यानी कि fair and responsible AI for consumers. फिर है विश्व फुटबॉल दिवस कब मनता है? तो बात करें विश्व फुटबॉल दिवस की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि अभी घोषित किया गया, तो ये मनता है 25 मई को। दो बार यहाँ पर ऑप्शन दिए गए तो ध्यान रखना, 25 मई को यहाँ पर हम सेलिब्रेट करते हैं क्या? ये सेलिब्रेट करते हैं हम यहाँ पर विश्व फुटबॉल दिवस को, that is option number B. फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 कब मनाया गया है? तो बात करें विश्व स्वास्थ्य दिवस 2024 की, तो ये मना है 7 अप्रैल, that is option number C. इसकी थीम क्या है? तो इसकी थीम है मेरा स्वास्थ्य मेरा अधिकार, ये इसकी थीम यहाँ पर हो जाएगी। फिर है विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2024, तो विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2024 की बात करें, ये मना है 2 फरवरी को, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। इसकी थीम क्या होगी? तो इसकी थीम हो जाएगी आर्द्रभूमि और मानव कल्याण, यानी कि वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग। और इस बार आपको इसलिए भी ये दिन इंपॉर्टेंट रखना है क्योंकि अगस्त 2023 तक या फिर आपके सितंबर लास्ट में, मतलब स्टार्टिंग में आप देखेंगे अभी तक क्या है, कितने रामसर साइट्स हो चुके हैं इंडिया में, तो ये हो चुके हैं टोटल 85। पहले डिस्कस किया था 81, 82 जो कि आपके नागा और नक्ती थे, कहाँ से? बिहार से। उसके बाद बात करें किस चीज़ की, 83, 84, 85 की, तो रिसेंटली अभी डिक्लेयर हुए हैं, दो हैं यहाँ से तमिलनाडु से और एक हो जाएगा आपका तवा ग्लेशियर फ्रॉम एमपी। तो टोटल कितने साइट्स हो चुके हैं अभी इंडिया में, ये हो चुके हैं 85, तो ये आपस में ध्यान रखेंगे।
फिर आपका अगला क्वेश्चन रहेगा राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2024, तो ये मनता है 28 फरवरी को, सीवी रमन जी की याद में, ध्यान रखिएगा 28 फरवरी को सेलिब्रेट करते हैं क्या, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस। इसकी थीम क्या होगी? तो इसकी थीम है विकसित भारत के लिए स्वदेशी तकनीक, यानी कि indigenous technology for developed India. तो ये भी आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस 2024 कब मनाया जाता है? तो ये मना है 23 जून को, दैट इज ऑप्शन ए। तो 23 जून को सेलिब्रेट हुआ है क्या, संयुक्त राष्ट्र लोक सेवा दिवस 2024। फिर आपका अगला क्वेश्चन है विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2024 कब मना है? तो ये मना है 31 मई को, दैट इज ऑप्शन ए। तो 31 मई को सेलिब्रेट हुआ है क्या, विश्व निषेध, विश्व तंबाकू निषेध दिवस 2024। इसकी थीम क्या होगी? तो इसकी थीम है तंबाकू को, अ, बच्चों को तंबाकू उद्योग के संक्रमण के खतरा, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है विश्व रेड क्रॉस दिवस 2024, तो ये मना है 8 मई को, दैट इज ऑप्शन डी। और इसकी थीम है मैं खुशी के साथ देता हूँ और खुशी में देता हूँ वह एक पुरस्कार है, यानी कि I give with joy and joy I give is a reward, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2024, ये कब मना है? तो ये मना है 11 मई को, दैट इज ऑप्शन ए। तो 11 मई को सेलिब्रेट करते हैं क्या, नेशनल टेक्नोलॉजी डे 2024। और इसकी थीम क्या होगी? तो इसकी थीम यहाँ पर आपको याद रखनी है, जो कि हो जाएगी स्कूलों में स्टार्टअप तक नव प्रवर्तन के लिए युवा दिमागों को प्रज्वलित करना, यानी कि from school to startup initiating young minds to innovate, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर लुइस ब्रेल के जन्म तिथि के अवसर पर विश्व ब्रेल दिवस 2024 कब मनता है? यह मनता है 4 जनवरी को, दैट इज ऑप्शन सी। और इसकी थीम क्या होगी? तो इसकी थीम यहाँ पर होगी समावेश और विविधता के माध्यम से सशक्तिकरण, यानी कि empowerment through inclusion and diversity. तो ये भी आपको इसमें ध्यान रखना है। फिर आपका अगला क्वेश्चन यहाँ पर होगा अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024। तो अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 की बात करें, ये मना है 8 मार्च को, दैट इज ऑप्शन जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। इसकी थीम की अगर हम बात करें तो वो हो जाएगा महिलाओं के, अ, महिलाओं में निवेश करें, प्रगति में तेजी लाएं, यानी कि invest in women accelerate the progress. तो ये आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर है विश्व कबड्डी दिवस 2024 इंपॉर्टेंट है, ये मनता है 24 मार्च को, दैट इज ऑप्शन ए आप ध्यान रखेंगे। विश्व कबड्डी दिवस 24 जून, इसकी थीम की बात करें तो वो हो जाएगा पुरुषों के द्वारा निर्मित महिलाओं के द्वारा परिपूर्ण, यानी कि created by the man and perfected by the women, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे। फिर है विश्व कैंसर दिवस 2024, तो ये मना है 4 फरवरी को, दैट इज ऑप्शन जो बी है वो आप इसमें ध्यान रखेंगे। और इसके थीम की बात करें तो वो हो जाएगा close the care gap, everyone deserve access to cancer care, ठीक है, तो ये आप इसमें ध्यान रखेंगे।
फिर अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस 2024 कब मना है? तो अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस की बात करें, ये मना है 24 जनवरी को। दैट इज़ ऑप्शन बी आप इसमें ध्यान रखेंगे। और इसकी थीम की बात करें तो वो हो जाएगा क्या? तो वो हो जाएगी स्थायी शांति के लिए सीखना, यानी कि लर्निंग फॉर लास्टिंग पीस। तो ये भी आपने इसमें ध्यान रखना है। फिर भारत में फोर्टीनथवा राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2024 ये कब मना है? तो ये मना है 25 जनवरी को। दैट इज़ ऑप्शन डी आपने ध्यान रखना है। इसकी जो थीम है वो हो जाएगी वोट जैसा कुछ नहीं, वोट ज़रूर डालेंगे हम, यानी कि nothing like voting I vote for sure, ये इसकी थीम है, तो आपको ध्यान रखना है। राष्ट्रीय मतदाता दिवस 2024 की theme nothing like voting I vote for sure. फिर है आपका अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय पर्यटन दिवस 2024 कब मना है? तो पर्यटन दिवस की बात करें, ये मना है 25 जनवरी को। दैट इज़ ऑप्शन डी आप इसमें ध्यान रखेंगे। थीम इसकी क्या होगी? तो इसकी थीम हो जाएगी यहाँ पर सस्टेनेबल स्टेबल जर्नी और टाइमलेस मेमोरी, ठीक है। तो ये आपको उसमें ध्यान रखना है। तो यहाँ पर कंप्लीट होते हैं आपके टॉप सिक्सटी क्वेश्चन, जिसमें हमने जनवरी से लेकर अगस्त 2024 के सभी इंपॉर्टेंट डेज़ को यहाँ पर कवर किया है, उनकी थीम्स को कवर किया है। तो सभी को आपको याद रखना है, उनको पढ़ना है अच्छे से। तो यहाँ पर आपकी ये वीडियो कंप्लीट होती है। अब टर्न आता है टेस्ट का। तो कुछ क्वेश्चंस मैंने इससे पहले भी आपसे क्वेश्चंस के बीच में पूछे, तो उनका आंसर साथ ही में जो क्वेश्चंस मैं अब आपसे पूछ रही हूँ उन सभी के आंसर आप मुझे कमेंट करके बताओगे। तो पहला क्वेश्चन यहाँ पर आपका होगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है कि राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस 2024 कब मना है? तो ये आप हमें कमेंट करके बताओगे। इसकी थीम क्या है ये भी आपको बतानी है। इसके अलावा ये मनता क्यों है ये भी आपको कमेंट सेक्शन में बताना है। दूसरे क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो वो होगा दसवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस ये कब मना है, तो वो डेट आपको बतानी है। उसके अलावा उस दिन को और कौन सा दिन हम सेलिब्रेट करते हैं ये भी आपने मुझे कमेंट करके बताना है। इसके अलावा देखिए हमारी जो पीडीएफ रिलीज़ हुई है रिसेंटली वो हुई है जनवरी से अगस्त की कंप्लीट एट मंथ की करंट अफेयर, जिसमें कि आपके more than five thousand plus question यहाँ पर अवेलेबल हैं। आप इनको एक बार पढ़ सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये यहाँ पर करंट अफेयर की पीडीएफ होने वाली है आपके सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। और जो जो ऑलरेडी इसको परचेज़ कर चुके हैं, लाइक जो जनवरी से लेकर जुलाई का ऑलरेडी परचेज़ कर लिए हैं, तो उनके लिए जल्द ही यहाँ पर मंथली कंपाइलेशन भी लिया जाएगा, जिसमें आप सिर्फ और सिर्फ अगस्त का पीडीएफ ले सकते हैं। तो वहाँ पर उसको सिर्फ अगस्त अगस्त का मंथली कंपाइलेशन आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा, ठीक है। इसके लिए आपको क्या करना है, आपको जो हमारी पेड वेबसाइट है जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com, यहाँ पर विजिट करना है। इसी में आपको सभी जो हमारी लेटेस्ट जो भी ई बुक्स आएंगे तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी जो भी यहाँ पे पोस्ट है वो आपको अवेलेबल हो जाएगी। इसके अलावा आप हमारा Telegram group current affairs by Ravi इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर आपको डेली करंट अफेयर की क्लासेस तो वो अवेलेबल हो जाएगी, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। और जो भी अपकमिंग क्लासेस होती है उनकी जो लिंक है वो भी आपको यहीं से अवेलेबल हो जाती है। इसके अलावा हमारा mobile application app Ravi study G K, आप इसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं प्ले स्टोर से। यहाँ पर आपको काफ़ी सारे क्विजेस डेली करंट अफेयर्स के वो अवेलेबल हो जाएंगे, तो आप इसको भी इंस्टॉल कर सकते हैं। रवि स्टडी जीके के नाम से आपको ये अवेलेबल होगा, Ravi study I Q GK के नाम से अवेलेबल होगा आपको प्ले प्ले स्टोर से, तो आप इसको वहाँ से आ, जो है इंस्टॉल कर सकते हैं। इसके अलावा जो वेबसाइट मैंने आपसे डिस्कस करी है वो कुछ इस तरीके से आपको दिखेगी, जहाँ पर आपको हर महीने अपडेट किया जाएगा जो भी आपकी मंथली या जो भी आपका कंपाइलेशन आता है Current Affairs का। तो ये था आपका आज का कंप्लीट वीडियो। वीडियो कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। इसके अलावा आप और कौन से टॉपिक वाइज वीडियो चाहते हैं वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं और अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you so much, have a good day and wish you all the very best for your exams.